नमस्कार दोस्तों, आइए आज अपन पढ़ते हैं नींबू वर्गीय फलों के बारे में। जैसा कि दोस्तों आपको विदित है कि जो फल ज्यादातर खट्टे होते हैं तथा जूसीले होते हैं वो सब नींबू वर्गीय फल हैं। ये फल सभी रूटेसी फैमिली से बिलोंग करते हैं। इनमें खट्टापन विटामिन सी के कारण होता है। विटामिन सी इनमें बहुत अधिक मात्रा में पाई जाती है, अच्छी क्वांटिटी के अंदर मौजूद रहती है। एनआरसी ऑफ जो नींबू वर्गीय सिट्रस है उनका अनुसंधान केंद्र जो स्थित है वो अपने नागपुर महाराष्ट्र के अंदर स्थित है। सबसे अधिक नींबू वर्गीय फलों का उत्पादन महाराष्ट्र राज्य के अंदर हो रहा है। अगर अपन बात करें अपने राजस्थान स्टेट की तो राजस्थान में धौलपुर, भरतपुर, गंगानगर तथा झालावाड़ जिले में नींबू वर्गीय फलों का उत्पादन होता है। अब अपन पर्टिकुलर बात करने वाले हैं किसके बारे में, नींबू के बारे में, जिसको लाइम के नाम से जाना जाता है। आपने देखा होगा दोस्तों, नींबू जो छोटे देसी वाले नींबू बोलते हैं, एक कागजी नींबू जो बड़े आकार का नींबू होता है दोस्तों। तो इस प्रकार से अपन इसकी आगे साइंटिफिक स्टडी करने जा रहे हैं। देखिए नींबू वर्गीय फल, बात करते हैं इसके बॉटनिकल की नेम की। बॉटनिकल नेम की अगर बात करें अपन तो नींबू का बॉटनिकल नेम दोस्तों होता है सिट्रस ओरेंटिफोलिया। क्या नाम होता है? सिट्रस ओरेंटिफोलिया इसका बॉटनिकल नेम होता है। ये जिस कुल से बिलोंग करता है उस कुल का नाम है दोस्तों रूटेसी। ये रूटेसी फैमिली से बिलोंग करता है। और जितने भी रूटेसी फैमिली के कैंडिडेट हैं, मतलब जो फल रूटेसी फैमिली के बिलोंग करते हैं, उन सभी फलों की गुणसूत्र संख्या टू एन बराबर अठारह होती है दोस्तों। ये आपको बिल्कुल अच्छे से याद कर लेना है कि रूटेसी फैमिली से जो बिलोंग करते हैं इनकी गुणसूत्र संख्या कितनी होती है, अठारह। मतलब अगर बात करें एक्स बराबर, तो एक्स बराबर इनकी गुणसूत्र संख्या होती है दोस्तों नाइन। आगे बात करते हैं अपन इसके फल के प्रकार का। तो जहां तक बात आती है नींबू वर्गीय फलों के प्रकार की, तो इनका फल का प्रकार होगा दोस्तों हेस्पेरिडियम। हेस्पेरिडियम क्या है? जो सरस फल होते हैं या बेरी फल होते हैं उन्हीं का एक प्रकार से क्या है, प्रकार है। नेक्स्ट अपन बात करें खाए जाने वाले भाग की, तो आपको मैंने जैसे कि आम के अंदर बताया था, सब फलों का खाए जाने वाला भाग अलग अलग होता है। अब नींबू का तो क्या अपन ज्यादातर जूस का उपयोग करते हैं, तो इसके क्या जो रसीले प्लेसेंटा हेयर्स होते हैं, रेशे होते हैं, जो जूसी भाग कोट होता है, सीड कोट होता है, मतलब जिसमें से जूस निकलता है, बाल नुमा संरचना निकलती है, जैसे जूस के लाइक हेयर्स टाइप के होते हैं, उन्हें बोलते हैं रसीला प्लेसेंटा रेशे। इनके इनको खाए जाने के लिए काम में लिया जाता है दोस्तों। नेक्स्ट बात करते हैं उद्गम स्थल की, कि इसका सेंटर ऑफ ओरिजिन क्या है, मतलब नींबू की सबसे पहले उत्पत्ति कहाँ हुई। तो नींबू की उत्पत्ति स्थान अपन भारत या इंडिया को मानते हैं दोस्तों। ये काफी बार पूछा गया है कि नींबू का उत्पत्ति स्थल कौन से देश को माना जाता है, तो नींबू का उत्पत्ति स्थल कौन सा है, अपना भारत देश को ही माना जाता है। नेक्स्ट अपन बात करते हैं जलवायु और भूमि की। वैसे नींबू को एक जो शीतकालीन हो चाहे से ग्रीष्मकालीन हो या वर्षा वाली जलवायु हो, सभी में सफलतापूर्वक खेती इनकी की जा सकती है। लेकिन अच्छी खेती के लिए उष्ण तथा शीतोष्ण जलवायु की आवश्यकता पड़ती है दोस्तों। उष्ण तथा शीतोष्ण जलवायु के साथ साथ में इन क्षेत्रों का जो तापमान है वो 16 डिग्री से 32 डिग्री सेंटीग्रेड के बीच में जब रहता है तो वो नींबू की खेती के लिए काफी कारगर सिद्ध हुआ है। साथ साथ में बात करते हैं अपन भूमि की, तो नींबू की अगर अपन फसल लगाने जा रहे हैं तो इसके लिए भूमि की कम से कम दो मीटर की गहराई होना जरूरी है दोस्तों। दो मीटर गहराई तक कोई भी नीचे कठोर परत नहीं मौजूद होनी चाहिए भूमि के अंदर, न किसी कंकड़ पत्थर का मौजूद होना जरूरी है। ज्यादातर बलुई दोमट मृदाओं में इसकी खेती आसानी से संभव तरीके से की जाती है। शुष्क व अर्धशुष्क क्षेत्रों में भी नींबू की खेती आसानी से की जा सकती है, लेकिन सिंचाई की प्रॉपर व्यवस्था का होना बहुत जरूरी है। आगे अपन बात करते हैं उन्नत किस्मों की। तो भारत में उगाई जाने वाली जो विभिन्न किस्में हैं उनमें है कागजी कला। कौन सी है? कागजी कला, बारहमासी नींबू, ये भारतीय किस्में हैं। इंदौर सीडलेस, पंत लेमन वन, ये वैरायटियां ऐसी हैं जिनको भारत में बहुत लंबे स्तर पे उगाया जा रहा है। इनका भौगोलिक क्षेत्रफल काफ़ी अधिक मात्रा में है नींबू की, काफ़ी अच्छी वैरायटियां हैं ये जो लेमन वन, जो पंत लेमन वन जो वैरायटी है ये, ये पंत लेमन वन जो गोविंद वल्लभ पंत यूनिवर्सिटी है वहां से विकसित की गई है दोस्तों। आगे अपन बात करते हैं प्रवर्धन की। तो नींबू का वैसे ज्यादातर प्रवर्धन बीज के माध्यम से भी हो सकता है, लेकिन एक व्यावसायिक प्रवर्धन की बात की जाए कि व्यावसायिक प्रवर्धन में गुट्ठी दाब, मतलब बात करते हैं एयर लेयरिंग की। एयर लेयरिंग के माध्यम से नींबू का प्रवर्धन किया जा सकता है। एयर लेयरिंग के माध्यम से कैसे करोगे आप, जैसे मान लीजिए ये कोई नींबू का पेड़ है, ठीक है, और अपन में इसमें से क्या निकल रही है, कोई सांकुर शाखाएं निकल रही है, इस प्रकार से निकल रही है। तो अपन क्या करेंगे, तीन से पांच सेंटीमीटर आकार में इस शाखा के चारों तरफ की सबसे पहले क्या उठाएंगे, छाल। तो जो ये शाखा भोजन बना रही है वो भोजन क्या होगा, नीचे नहीं जा पाएगा और यहाँ इकट्ठा होता रहेगा। अपन क्या करेंगे, यहाँ पर इस कट की, जहाँ पर अपन ने कट लगाया है, छाल उतारी है, इस छाल की जगह मोस, घास, मिट्टी और कुछ गोबर इस जगह बांध देंगे। तथा इसको क्या करते हैं अपन, स्पेगनम घास से भी बांधते हैं साथ में, या मोस घास, दोनों का उपयोग कर लेते हैं किसी का भी, क्योंकि ये घासें क्या होती है, इसमें नमी बनाए रखने का कार्य करती हैं। तो नमी बनाए के रखेंगे तो थोड़े दिनों में आप देखेंगे दोस्तों तो यहाँ पर जड़ें उत्पन्न हो जाएंगी। तो इस शाखा को अपन ने यहाँ से अलग करके, पृथक करके, काट के और स्वतंत्र पौधे के रूप में लगा सकते हैं। ये क्या हो गया, आपकी गुट्ठी दाब हो गई, मतलब जिसको एयर लेयरिंग के नाम से दोस्तों जाना जाता है। वैसे जनरली नींबू का प्रवर्धन बीज के माध्यम से ही किया जाता है दोस्तों। पौधरोपण की जहां तक बात करें तो अगर आप नींबू का पेड़ लगा रहे हैं तो सबसे पहले जब बगीचे का रेखांकन करें आप, तो कम से कम भी पांच से छह मीटर दूरी के ऊपर आपका आर इंटू पी स्पेस होना चाहिए, मतलब पौधे से पौधे तथा कतार से कतार की दूरी पाँच से छः मीटर होना बहुत जरूरी है। इसके साथ साथ में फिर अगर आप पाँच से छः मीटर पर अगर बगीचे का रेखांकन कर लेते हैं तो उसके बाद में आपको करना है गड्ढा तैयार। जिस गड्ढे में आप इसको लगाओगे तो वो गड्ढा तैयार करोगे, तो गड्ढा तैयार करने के लिए आपको 75 into seventy five into seventy five centimetre का एक गड्ढा आकार करना है, तैयार करना है। मतलब गड्ढे की गहराई, लंबाई और चौड़ाई कितनी रखनी है, 75 into seventy five into seventy five centimetre दोस्तों रखनी है। इस प्रकार का अपन गड्ढा तैयार कर लेते हैं। फिर उसके बाद में पौधे को पिंड सहित उखाड़कर गड्ढे के बिल्कुल बीचों बीच लगाते हैं। पौधे लगाने का कार्य ज़्यादातर सायकाल के समय दोस्तों करते हैं। पौधा लगाने के तुरंत बाद में क्या करते हैं, सिंचाई कर देते हैं। और सिंचाई करने के बाद में ये ध्यान रखें कि पौधे में किधर इधर उधर से कहीं से मिट्टी तो रिक्स के नीचे नहीं जा रही है, क्योंकि पिंड को क्या करते हैं अपन अच्छी तरीके से दबा देते हैं। ये नींबू के पौधे लगाने की विधि है। ज़्यादातर पौधे लगाने का समय की बात करते हैं अपन, तो जो वर्षा ऋतु स्टार्ट होती है, वर्षा ऋतु स्टार्ट होती है उस समय नींबू का पौधा लगाया जाता है। मतलब कब की बात हो रही है, ये जून जुलाई और अगस्त की बात हो रही है। मतलब ज़्यादातर पौधे जुलाई और अगस्त माह के अंदर ही प्रत्यारोपित किए जाते हैं, लगाए जाते हैं। तो पाँच से छः मीटर के ऊपर आर इंटू पी स्पेस रखेंगे, seventy five into seventy five into seventy five जो पीठ का साइज है वो रखेंगे। इसके साथ में जुलाई और अगस्त मास के अंदर क्या करेंगे अपन, इसको लगाने का कार्य करेंगे दोस्तों। नेक्स्ट अपन बात करते हैं आगे की तरफ है तो सिंचाई की। सिंचाई की जहां तक बात करें, एक बार तो आपको सिंचाई जैसे ही पौधा लगाया आपने तुरंत आपको सिंचाई करनी है। साथ साथ बात करते हैं सर्द ऋतु की, तो सर्द ऋतु में आपको दो सप्ताह के बाद में, मतलब दो सप्ताह के अंतराल पे आपको सिंचाई दोस्तों करनी है। और अगर ग्रीष्म ऋतु चल रही है तो आपको आठ से दस दिन के अंतराल पे ग्रीष्म ऋतु में सिंचाई करनी है। साथ साथ में जब नींबू फल बना रहा है तो फलों में जूस की मात्रा कम न रह जाए, रस की मात्रा कम नहीं रह जाए। इसके बाद क्या करना है आपको, जैसे ये नींबू में फ्लोरिंग आती है तो फ्लोरिंग के तुरंत बाद में सिंचाई की प्रॉपर व्यवस्था और बढ़ा देनी है। और इस अंतराल को क्या करना है दोस्तों, कम करना है। मतलब पाँच से छः दिन के अंतराल भी आपको सिंचाई करनी है, किसी तरह के पानी की कोई कमी नहीं रहनी चाहिए। आगे बात करते हैं सदाई और कटाई के, ट्रेनिंग और प्रूनिंग की जहां तक बात करते हैं। आपको पता है दोस्तों कि ट्रेनिंग हमेशा किस उद्देश्य से की जाती है, पौधे को आकार देने के लिए ट्रेनिंग की जाती है तथा रोगग्रस्त शाखाओं को हटाने के लिए किया जाता है। और प्रूनिंग का मुख्य उद्देश्य है पौधे में क्वालिटी उत्पन्न करने के लिए, जो रोगग्रस्त शाखाएं होती हैं, अनवांटेड शाखाएं होती हैं, उनको हटाने के लिए किया जाता है। प्रारंभिक अवस्था में काट छांट आपको प्रॉपर करनी है ही, साथ साथ में पौधे को लंबवत आकार में बढ़ने देना है।
और साथ जो ये पार्श्वी जो शाखाएं हैं इनको क्या करते रहना है, कट करते रहना है। एक जब अच्छा प्रॉपर प्लांट बन जाता है तो उसके बाद में कटिंग को क्या कर देना चाहिए, बंद करना चाहिए और प्रूनिंग का कार्य जारी रखना चाहिए। मतलब दो शाखाओं के बीच का जो अंतर है वो 20 से 25 सेंटीमीटर का होना ही चाहिए दोस्तों। और धरातल से शाखाएं क्या होनी चाहिए, ऊपर की तरफ होनी चाहिए। ये क्या करते हैं अपन इसमें ट्रेनिंग और प्रूनिंग का कार्य करते हैं। नींबू में एक अलग से प्रूनिंग और की जाती है, जिस प्रूनिंग का नाम है दोस्तों रूट प्रूनिंग। और इस रूट प्रूनिंग मतलब जड़ों को काटते हैं। जड़ों को कैसे काटेंगे अपन, जैसे ये मान लीजिए रूट प्रूनिंग ऐसे करते हैं अपन, क्या करते हैं एक चारों तरफ खाई खोदते हैं और खाई खोद के जिस इस खाई के अंदर जो जो जड़ें आती हैं उनको काट देते हैं। और यहाँ पर जो खाद एवं उर्वरक है इस खाई में अच्छी प्रकार से क्या करते हैं, डालते हैं और मिट्टी को वापस बंद कर देते हैं। इससे क्या होती है, पुष्पन की संख्या बढ़ती है, फलों की संख्या में क्या होती है दोस्तों, बढ़ोतरी होती है। ये कार्य जनवरी तथा फरवरी माह के अंदर किया जाता है। <clears throat> तो आपको उम्मीद है कि अच्छे से समझ में आई होगी ये चीज़ कि रूट प्रूनिंग नींबू में बहुत जरूरी है दोस्तों। नेक्स्ट बात करते हैं अपन पौध संरक्षण की। नींबू वर्गीय फलों में नींबू के अंदर अलग-अलग प्रकार के कुछ दैहिक विकास लग जाते हैं, कुछ ऐसे इंसेक्ट होते हैं कीट जो आक्रमण कर देते हैं, साथ-साथ में कुछ बीमारियां इनके लगे जाती हैं दोस्तों। तो अपन वन बाय वन करके इनकी एक एक की स्टडी करेंगे। बात करते हैं नींबू की तितली। ये नींबू का क्या है, मुख्य कीट है दोस्तों। ये देखिए, ये <coughs> कंप्लीट तितली का क्या है, जीवन चक्र है एक प्रकार से, जिसमें सबसे अगर इसकी बात की जाए तो हानिकारक अवस्था की, तो जो ये लार्वा अवस्था है दोस्तों, ये लार्वा अवस्था डिंब अवस्था के नाम से जिसको जाना जाता है, ये लार्वा स्टेज सबसे हानिकारक अवस्था इसकी रहती है। ये लार्वा स्टेज क्या करता है, पत्तियों का रस चूसता है, नींबू की तितली पूरी नहीं बनती उससे पहले ही, और साथ साथ में फलों का रस चूसने लग जाता है और एक प्रकार से फलों को खोखला सा बना देता है। ज़्यादातर लार्वा अवस्था खतरनाक है इसकी, और ये ज़्यादातर आक्रमण अगस्त से अक्टूबर महीने में करता है दोस्तों। जिस टाइम में वर्षा वाला सीजन रहता है उस टाइम में ज़्यादातर इस इंसेक्ट का प्रकोप होता है। इसके नियंत्रण के लिए आपको क्या करना है, इसके नियंत्रण के लिए आपको डाईमेथोएट दवा का जो 30 ईसी का करना है, मतलब 1.5 लीटर पानी में आपको सॉल्यूशन बनाना है और फिर उसके बाद में छिड़काव करना है पौधे के ऊपर, तो नींबू की तितली नियंत्रण हो सकती है। ये नींबू का मुख्य इंसेक्ट है, इसको लेमन बटरफ्लाई के नाम से दोस्तों जाना जाता है। बात करते हैं इसके साइंटिफिक नेम की। साइंटिफिक नेम है इसका पेपिलियो डेमिलोइस के नाम से इसको जाना जाता है। आगे बात करते हैं पर्ण सुरंग, लीफ माइनर। ये भी काफी इंपॉर्टेंट इंसेक्ट है दोस्तों। ये क्या करता है, ये इंसेक्ट जो ये कीट है, ये पत्तियों के अंदर सुरंग बना देता है, आर पार के क्या कर देता है, छेद कर देता है। और ये ज्यादातर पर्ण में सुरंग तो बनाता ही बनाता है, लेकिन सिट्रस कैंकर रोग को क्या करता है, ये बुलावा दे देता है। तो इस प्रकार से इस रोग के नियंत्रण के लिए भी आपको क्या करना है, डाइमिथोएट का स्प्रे करना है दोस्तों। नेक्स्ट बात करते हैं नीम का नींबू का गोंदिया रोग या जिसको गैमोसिस के नाम से दोस्तों जाना जाता है। गैमोसिस या गोंदिया रोग, जैसे कि ये नाम से स्पष्ट हो रहा है, ये फाइटोप्थोरा स्पीसीज कवक होता है उसके द्वारा फैलता है। जो फाइटोप्थोरा स्पीसीज कवक है उसके माध्यम से ये रोग फैलता है। और इस रोग में क्या लक्षण क्या होता है, प्राय जो पेड़ का तना होता है उस पर गोंद जैसा चिपचिपा पदार्थ आपको निकलता हुआ इस प्रकार से दिखाई देगा दोस्तों। ये ज्यादातर कब होता है, जब फील्ड के अंदर जल निकास की समस्या हो, मतलब जल निकास प्रॉपर नहीं हो और साथ में आ, मतलब यहाँ पर वातावरण में नमी ज़्यादा बनी रहे, उस कंडीशन में ये होता है गोंदिया रोग या गैमोसिस जो होता है। इसके लिए क्या करें आप, प्रॉपर जल निकास करें इसका प्रबंध करने के लिए, और तथा नींबू के जो पेड़ होते हैं इनके ऊपर बोर्डो मिक्सचर का लेप लगाएं दोस्तों। वो जो बोर्डो मिक्सचर होता है इसका तने के ऊपर क्या कर देते हैं अपन, लेप लगा देते हैं इस प्रकार से, जिससे इस रोग में काफ़ी बचाव हो जाता है दोस्तों। आगे बात करते हैं अपन बैक्टीरियल कैंकर या सिट्रस कैंकर। ये नींबू वर्गीय फलों का सबसे खतरनाक रोग है और ये जेंथोमोनास कॉम्पास्टिस स्पीसीज का जो जीवाणु होता है, बैक्टीरिया होता है, उस बैक्टीरिया के माध्यम से फैलता है। इस बैक्टीरिया में क्या होता है, ये शुरुआती अवस्था के अंदर फलों के ऊपर तथा पत्तियों के ऊपर पीले आकार के ऐसे धब्बे बनाता है। ये पीले धब्बे थोड़े दिनों में जले हुए से अपने को दिखाई देने लगते हैं और इस प्रकार से एक रूहेदार मतलब संरचना प्लांट के पत्तियों के ऊपर तथा फल के ऊपर उत्पन्न हो जाती है। सिट्रस कैंकर नींबू वर्गीय फलों का मुख्य बीमारी के तौर पर देखा जाने वाला रोग है दोस्तों। इसके नियंत्रण के लिए आपको क्या करें, जितने भी जीवाणुनाशक दवाएं हैं उनमें से किसी एक का आपको क्या करना है, स्प्रे करना है। जो पेस्टिसाइड है, जीवाणुनाशक जो जीवाणु की वृद्धि को रोकता है, उसका आपको स्प्रे करना है दोस्तों। आगे बात करते हैं ट्रेस्टिजा रोग। ये रोग एक वायरस के माध्यम से फैलता है। पत्तियों की संरचना जैसे मधुमक्खी के छत्ते की जैसे हो जाती है और साथ साथ में क्या हो जाता है, इसमें भी लस लसा सा पदार्थ पत्तियों से निकलने लग जाता है और ये पत्तियां क्या हो जाती हैं, खराब हो जाती हैं। ट्रेस्टिजा जो वायरस होता है ये सिट्रस माहू के द्वारा संचरण होता है। सिट्रस माहू जो कीट होता है उसके माध्यम से संचरण होता है। इसके लिए आपको क्या करना है दोस्तों, सिट्रस जो ट्रिस्टिजा रोग फैलता है उससे पहले ही आपको क्या करना है, आपको जो रूट स्टॉक आप काम में ले रहे हो, जो मूल वृंत काम में ले रहे हो, वो लंग, रंगपुर लाइम आपको काम में लेना है। क्या नाम से लेना है, रंगपुर लाइम नाम का मूल वृंत आपको दोस्तों काम में लेना है। ये क्या होता है, जो ये ट्रिस्टिजा रोग वायरस होता है इसके प्रति क्या होता है, सहनशील होता है। रेटिस्टिक में इसमें रेजिस्टेंट कैपेसिटी पाई जाती है। आगे अपन बात करते हैं दोस्तों सिट्रस ग्रीनिंग। ये इनका एक फिजियोलॉजिकल मुख्य डिसऑर्डर है। सिट्रस ग्रीनिंग में क्या होता है, आधा फल पक जाता है और आधा फल आपको हरा दिखाई देता है, जैसा कि इस इमेज में आप देख सकते हैं। आधा फल इसमें क्या हो गया, ग्रीन पड़ा है, हरा रंग का है, और आधा फल क्या इसमें पक गया है दोस्तों। ये काफी समस्या आपको देखने को मिलती है। ये जो सिट्रस साइला इंसेक्ट है इसके प्रभाव के कारण ये बीमारी का क्या होता है, संचरण होता है। इसके लिए आप क्या करें, स्ट्रेप्टोसाइक्लिन जो दवाई है इसका स्प्रे करें दोस्तों, सिट्रस कैंकर को रोकने के लिए, ये ग्रीनिंग को रोकने के लिए सिट्रस साइला जो कीट है उसको रोकें, साथ साथ में स्ट्रेप्टोसाइक्लिन दवा का क्या करें आप, स्प्रे करें। आगे बात करते हैं दोस्तों नींबू <laughs> वर्गीय फलों के कुछ दैहिक विकार और हैं। दैहिक विकार जैसे कि ग्रेनुलेशन। ग्रेनुलेशन एक मुख्य दैहिक विकार है। ये क्या होता है, अधिक तापमान एवं अधिक आर्द्रता से पकते समय फलों में दानेदार संरचना विकसित हो जाती है। मतलब जब नींबू का फल पकने लगता है तो उसमें क्या होता है, अधिक तापमान और अधिक आर्द्रता के कारण कुछ दाने से रवे से आपको दिखाई देने लग जाते हैं। नींबू वर्गीय फलों के ऊपर भी दिखाई देंगे आपको ये और अंदर की तरफ भी दिखाई देंगे। जैसा कि इस नींबू को मैंने काटा है और इसमें आप देख सकते हैं ऐस ये तो बिल्कुल प्रॉपर सेफ है और ये इनमें क्या है, दानेदार सी संरचना विकसित हो गई है। तो ऐसा एक डिसऑर्डर क्या इनमें उत्पन्न हो जाता है जो अधिक तापमान और अधिक आर्द्रता के कारण दोस्तों उत्पन्न होता है। आगे बात करते हैं डाईबैक। डाईबैक भी क्या है, ये कॉपर की कमी से होता है दोस्तों। रोग किसकी कमी से होता है, जो कॉपर पोषक तत्व है उसके कारण से हो जाता है। कॉपर पोषक तत्व के कारण क्या होता है, जैसे ये कोई नींबू का पेड़ है या मान लीजिए संतरा का पेड़ है, इसमें क्या है, और सारे टहनियां हरी हैं लेकिन दो से चार टहनियां क्या बिल्कुल सूख जाती हैं, तो इसे कहते हैं डाईबैक। और डाईबैक मतलब ऊपर से सूखता हुआ नीचे की तरफ आता है ये। इसमें क्या करें आप, 0.3% कॉपर ऑक्सीक्लोराइड का क्या करते हैं दोस्तों, छिड़काव करते हैं डाईबैक के नियंत्रण के लिए। और साथ साथ में क्या करते हैं, प्रारंभिक अवस्था में कॉपर सल्फेट का भी इसमें देते हैं, क्योंकि कॉपर ऐसा पोषक तत्व है जिसकी कमी से डाईबैक के कारण नींबू वर्गीय फल काफ़ी उत्पादकता से दूर रह जाते हैं। आगे अपन बात करते हैं लिटिल लीफ। लिटिल लीफ भी क्या है, काफ़ी ये कॉपर की कमी से फैलने वाला है और कॉपर की कमी से ये लिटिल लीफ छोटी पत्ती रोग हो जाता है। मतलब जो पत्तियां हैं कुछ बड़ी संरचना में रहती हैं लेकिन कुछ पत्तियों की संख्या बहुत छोटी छोटी हो जाती है। जैसे इस प्रकार से आप इस इमेज में देख सकते हैं कि पत्तियां बहुत छोटे आकार की हो जाती हैं। इसे लिटिल लीफ या छोटी पत्ती रोग के नाम से जानते हैं। ज़्यादातर ये नींबू वर्गीय फलों में कॉपर पोषक तत्व की कमी के कारण होती है। आगे बात करते हैं दोस्तों उपज और भंडारण की। जहां तक एक सफल उत्पादन की बात करें, एक अच्छे ओवरचार्ट की बात करें, तो नींबू का उत्पादन में देखिए आप 1000 फल प्रति पौधा प्रति पौधा प्राप्त होते हैं। मतलब एक पौधे से एक हजार फल आराम से प्राप्त हो जाते हैं दोस्तों। अगर बात करते हैं केजी में तो 50 से 75 केजी फल प्रति पौधा दोस्तों प्राप्त होते हैं। इन फलों को आप जब तोड़ाई करने के बाद में क्या करते हैं, आठ से 10 डिग्री सेंटीग्रेड तो तापमान होना चाहिए तथा पिचासी से 90 प्रतिशत क्या होनी चाहिए, आर्द्रता होनी चाहिए। पिचासी से 90 प्रतिशत आर्द्रता पर आप इनको तीन से छह सप्ताह के लिए दोस्तों भंडारित कर सकते हैं इस प्रकार से। तो ये नींबू वर्गीय फलों में आपका नींबू कंप्लीट हो चुका है। एक अच्छे नींबू का उत्पादन करने के लिए इन सभी बातों का आपको ध्यान में रखना है। आगे अपन पढ़ते हैं संतरा के बारे में। अपन दोस्तों बात कर रहे थे संतरा के बारे में, जिसे मैंड्रिन के नाम से भी दोस्तों जाना जाता है। संतरा एक ऐसा फल है जिसमें विटामिन सी और विटामिन ए बहुत अच्छे मात्रा में पाए जाते हैं। खट्टा फल है, लेकिन स्क्वेश बनाने के लिए, शरबत बनाने के लिए भी इसका उपयोग किया जाता है दोस्तों। भारत देश के अंदर जो नागपुर महाराष्ट्र है वहाँ की संतरा काफ़ी पॉपुलर और प्रचलित है। आपने दोस्तों देखा होगा मौसमी और संतरा दोनों में बेसिक डिफरेंस ये होता है, जो मौसमी होती है उसका छिलका थोड़ा पतला होता है और इसका छिलका थोड़ा क्या होता है, लूज प्रकार का होता है, इसलिए इसे फैंसी फ्रूट के नाम से भी दोस्तों जाना जाता है। संतरा को फैंसी फ्रूट, इसका छिलका मोटा होता है और जूसी हेयर के चिपका हुआ बिल्कुल नहीं रहता, इसलिए इसको फैंसी फ्रूट के नाम से भी जाना जाता है दोस्तों। संतरा काफ़ी एक पॉपुलर फलों में से एक है। इसके अगर वानस्पतिक नाम की बात करते हैं तो इसका वानस्पतिक नाम या बॉटनिकल नेम सिट्रस रेटिकुलाटा है और लास्ट में बाल्को इसके आगे लगा हुआ है दोस्तों। इस प्रकार से संतरा का कुछ पौधा होता है। आपके दिमाग में इमेज बन गई होगी, आपने देखा हो तो संतरा के पेड़ को, मैंड्रिन के पेड़ को देखा हो तो दोस्तों। नेक्स्ट अपन बात करने वाले हैं इसके कुल की बात। तो कुल की जहां तक बात करते हैं तो ये रूटेसी फैमिली का सदस्य है, रूटेसी फैमिली से ये बिलोंग करता है दोस्तों। इसके बाद में अगर अपन बात करते हैं तो इसमें गुणसूत्र संख्या की, तो दोस्तों मैंने बताया था कि जो रूटेसी फैमिली से बिलोंग कर रहा है उसके मतलब गुणसूत्र संख्या होती है टू एन बराबर एटीन, अट्ठारह गुणसूत्र संख्या होती है दोस्तों। मतलब बात करते हैं अगर x बराबर देखा जाए तो नाइन और टू एक्स बराबर देखा जाए तो इसकी कितनी है एटीन। इसके फल के प्रकार की बात करते हैं तो नींबू की तरह वही क्या हेस्पेरिडियम, जो एक किसका प्रकार है, सरस फल का प्रकार है, वो इसका क्या है, फल का प्रकार है। मतलब हेस्पेरिडियम सरस जो बेरी जिसको बोलते हैं वही क्या है, संतरा के फल का प्रकार है। बात करते हैं खाए जाने वाले भाग की, तो खाए जाने वाला भाग कौन सा है, वही रसीले प्लेसेंटा हेयर। जो रसीले प्लेसेंटा हेयर हैं उनको अपन क्या करते हैं, जूस के रूप में खाने के लिए काम में लेते हैं दोस्तों। साथ साथ बात करते हैं उद्गम स्थल की या ओरिजिन पैलेस की, सेंटर ऑफ ओरिजिन क्या होगा इसका। सेंटर ऑफ ओरिजिन दोस्तों दक्षिणी चीन है इसका, जो साउथ चाइना है उसको संतरा का क्या मानते हैं, उत्पत्ति स्थल मानते हैं अपन। आगे बात करते हैं जलवायु और भूमि की। संतरा को वैसे उपोष्ण तथा उष्ण जलवायु की आवश्यकता पड़ती है, मतलब ट्रॉपिकल क्लाइमेट इसके लिए क्या है, काफी सूटेबल है। आपको पता है दक्षिणी भारत की जो क्लाइमेट है वो ज्यादातर कैसी है, ट्रॉपिकल क्लाइमेट है। महाराष्ट्र भी क्यों है इसको सूटेबल, नागपुर क्यों है, क्योंकि वहां पर ट्रॉपिकल जलवायु है। इसके बाद बात करते हैं, ये पिचहत्तर से सौ सेंटीमीटर वार्षिक वर्षा वाले क्षेत्र में इसकी खेती आसानी से की जा सकती है। जिन क्षेत्रों का तापमान तेईस डिग्री सेंटीग्रेड से लेकर और चालीस डिग्री सेंटीग्रेड है, उन क्षेत्रों में इसकी खेती सफलतापूर्वक की जा सकती है। और तथा वार्षिक वर्षा कितनी होनी चाहिए दोस्तों, पिछहत्तर से सौ सेंटीमीटर होनी चाहिए। बात करते हैं अब इसकी भूमि की, तो भूमि कैसी चाहिए? अन्य फलों के लिए वही क्या दो मीटर गहराई वाली भूमि चाहिए, मतलब दो मीटर की गहराई कम से कम होनी चाहिए। भूमि में किसी भी प्रकार की कोई कठोर परत दो मीटर तक मौजूद नहीं होनी चाहिए। कैल्शियम की मात्रा अच्छी खासी होनी चाहिए, नाइट्रोजन फास्फोरस की मात्रा भी क्या होनी चाहिए, अच्छी होनी चाहिए दोस्तों। जल निकास प्रॉपर होना चाहिए, किसी प्रकार की कोई पानी भराव वाली समस्या नहीं होनी चाहिए। ऐसी भूमि के अंदर संतरा की खेती सफलतापूर्वक की जा सकती है। बात करते हैं आगे अपन उन्नत किस्मों की, जो वैरायटियां हैं वो कौन-कौन सी हैं, कौन-कौन सी वैरायटियां इसके लिए सूटेबल हैं और रेजिस्टेंट वैरायटियां कौन-कौन सी हैं। भारत में उगाई जाने वाली किस्मों में देखो नागपुरी संतरा, नागपुरी संतरा ये कहां से विकसित हुई, क्योंकि दोस्तों देखिए एनआरसी ऑफ सिट्रस मतलब नींबू वर्गीय फलों का नेशनल सेंटर रिसर्च कहां पर है, नागपुर के अंदर स्थित है। नागपुर कहां है, नागपुर महाराष्ट्र में स्थित है, तो वहीं से वैरायटी निकली हुई नागपुरी संतरा। दूसरी बात करें खासी संतरा, मतलब ये वैरायटी का नाम है कुर्क संतरा, दार्जिलिंग, लाहौर लोकल, लाहौर कहाँ है, पाकिस्तान में, मतलब ये भी क्या है, वैरायटी है इसकी लाहौर लोकल के नाम से। भारतीय संतरा में नागपुर संतरा सर्वप्रिय क्यों है, क्योंकि नागपुर को संतरा का गढ़ माना जाता है एक प्रकार से, एक प्रकार से संतरा का क्या है ये कटोरा है दोस्तों। और अगर बात करते हैं तो राजस्थान का नागपुर क्या है, राजस्थान के नागपुर की जहां तक बात करें तो राजस्थान के झालावाड़ जो जिला होता है उसको राजस्थान का नागपुर कहा जाता है। जो झालावाड़ जिला है राजस्थान का उसको राजस्थान का नागपुर कहा जाता है, क्योंकि राजस्थान में सर्वाधिक संतरा का उत्पादन अपने झालावाड़ जिले के अंदर होता है। बात करते हैं अपन, ये विश्व में सर्वोपरि संतरा है, नागपुर का संतरा काफी पॉपुलर है, प्रसिद्ध है। किंग तथा विल्लोलीफ, मतलब दो वैरायटियां थी, एक वैरायटी का नाम था किंग और दूसरी वैरायटी का नाम था विल्लोलीफ। इन दोनों का क्या किया गया, क्रॉस करवाया गया। इस क्रॉस के माध्यम से अपने को क्या प्राप्त हुआ दोस्तों, एक एच बी फ्रोस्ट नामक वैज्ञानिक थे, इन्होंने इनमें क्या किया था, क्रॉस करवाया था और इससे क्या बनाया था दोस्तों, किन्नो बनाया था। मतलब आप इसको बोलते हैं ना मोटे वाला संतरा किन्नो, वो किन वैरायटियों से बना है, किंग इंटो विल्लोलीफ से बना है। और किसने करवाया था, एच बी फ्रोस्ट नामक वैज्ञानिक ने इनका क्रॉस कराया था।
बात करते हैं, ये व्यावसायिक तौर पर काफी महत्वपूर्ण किस्म है। किन्नौ का सर्वाधिक जो उत्पादन है वो गंगानगर जिले के अंदर बहुतायत से दोस्तों हो रहा है। आगे अपन बात करते हैं नेक्स्ट प्रवर्धन की। जहां तक प्रवर्धन की बात आती है तो टी बडिंग या सील्ड कलिकाइन के माध्यम से संतरा का प्रवर्धन काफी व्यावसायिक तौर पर हो रहा है। इसके साथ साथ में कलिकाइन के माध्यम से इसका प्रवर्धन किया जा सकता है, बीज के माध्यम से किया जा सकता है, लेकिन टी कलिकाइन इसके लिए सर्वोत्तम सिद्ध हुई है। टी कलिकाइन मतलब आप क्या करेंगे, जो मूलवृंत या रूट स्टॉक लेंगे उसमें टी आकार शेप का क्या बनाते हैं, चीरा, जैसा कि मैंने प्रवर्धन वाले टॉपिक में पढ़ाया था, उसी के सेम आकार का आपको सांकुर डाली से बड़ या कलिका निकाल के लेके आनी है, बडिंग नाइफ की सहायता से कट लगा के दोस्तों इस प्रकार से। तो आप इस प्रकार से निकाल के लेंगे और इसमें प्रत्यारोपित कर देंगे, इसको अच्छी प्रकार से बांध देंगे। थोड़े दिनों में यहाँ से नई सांकुर शाखा फूटेगी और जो शाखा फूटेगी इसमें दोनों पौधे में क्या होंगे दोस्तों, गुण। इसके लिए जो रेजिस्टेंट रूट स्टॉक हैं वो कौन कौन से हैं, जट्टी खट्टी है और रंगपुर लाइम है। ज्यादातर बडिंग का कार्य सितंबर और अक्टूबर माह में किया जाता है दोस्तों, और जो रूट स्टॉक तैयार करने का कार्य किया जाता है वो फरवरी तथा मार्च माह में किया जाता है। फरवरी और मार्च माह के अंदर किया जाता है। तो इस प्रकार से अपन संतरा का प्रवर्धन करते हैं। आगे बात करते हैं इसके पौधरोपण की। तो पौधरोपण की जहां तक बात करते हैं तो आपको सबसे पहले बगीचे का जब आप रेखांकन करते हैं तब आपको सिक्स इंटू सिक्स मीटर पर, छह इंटू छह मीटर पे आपको क्या करना है दोस्तों, आ, मतलब निशान लगा देने हैं जहां पर गड्ढे आप तैयार करोगे। गड्ढे अगर आप तैयार करोगे तो 75 into seventy five into seventy five centimetre के आपको गड्ढे आकार तैयार करना है। मतलब आपको 75 गहराई, 75 चौड़ाई और लंबाई का गड्ढा तैयार कर लेना है। गड्ढा कब तैयार करें, आपको पता है कि इसका लगाने का समय जून तथा जुलाई अगस्त माह है। तो जून मतलब मई और जून माह है, मतलब एक माह पूर्व, एक माह पूर्व आपको गड्ढा तैयार कर लेना है और मर्दा को खुला छोड़ देना है। उससे क्या होगी, भूमि में उपस्थित जो हानिकारक कीट होते हैं वो क्या हो जाते हैं, मर जाते हैं। हानिकारक जो पैथोजेंस होते हैं वो क्या हो जाते हैं, मर जाते हैं अधिक तापमान के कारण, क्योंकि गर्मियों के समय अधिक तापमान रहता है तो उस समय वो जीव सर्वाइव नहीं कर पाते हैं। तो एक प्रकार से मिट्टी स्टेराइल हो गई दोस्तों। और इसके बाद में बात करते हैं अपन, इस आकार के गड्ढे में आपको क्या करना है, जो पिंड लेके और गड्ढे के बिल्कुल बीचों बीच लगाना है। पिंड को अच्छी प्रकार से मिट्टी में आपको दबा देना है और उसके तुरंत बाद दोस्तों सिंचाई कर देनी है। अब पौधा कब लगाएं? पौधा हमेशा ज्यादातर सायकाल के समय लगाया जाता है, क्योंकि रात में पौधे को रुकने के लिए काफी सफर मिल जाता है। दिन में वाष्प उत्सर्जन, वाष्पीकरण की समस्या अधिक रहती है, जिस कारण से पौधे लगने की संभावना काफी कम हो जाती है दोस्तों। पौधे में पानी की क्या हो जाती है, कमी हो जाती है। तो इस प्रकार से आप पौधे लगा सकते हैं। आगे बात करते हैं सिंचाई और अंतर्सेचन।
सिंचाई की जहां तक बात करते हैं तो आपको ग्रीष्म ऋतु के समय सात से आठ दिन के ऊपर आपको सिंचाई करनी है और सर्द ऋतु में आपको दो सप्ताह के अंतर पर इसमें सिंचाई करनी है। जब लेकिन संतरा में फल बनना प्रारंभ हो उस टाइम में पानी की भरपूर आवश्यकता रहती है, तो उस समय आपको सिंचाई अधिक से अधिक मात्रा में करनी है दोस्तों, जिससे अगर कम पानी रह जाता है तो कम पानी में क्या संतरा का फ्रूट जो होता है वो लूज हो जाता है, लूज फ्रूट बनता है। और पानी की अगर प्रॉपर सप्लाई रहती है तो एकदम बिल्कुल टाइट फ्रूट बनता है, अधिक जूस की मात्रा के साथ में बनता है दोस्तों। तो ये तो करना है आपको सिंचाई का कार्य। बात करते हैं अंतरासिंचन की, तो आपको आ, हर पंद्रह दिन के बाद में जो पीट आपने तैयार किया है, गड्ढा तैयार किया है, उस गड्ढे से क्या खरपतवार हटाने हैं। साथ साथ में साल में तीन से चार बार पूरे खेत के खरपतवारों को क्या करना है, रिमूव करना है, हटाना है। आगे अपन बात करते हैं कटाई छटाई की। कटाई छटाई का कार्य ज़्यादातर जनवरी और फरवरी माह के अंदर इसमें किया जाता है दोस्तों। और क्या करना है, लगातार प्रारंभिक तीन से चार वर्ष तक आपको पौधे को आकार देते हुए काट छांट करनी है, मतलब भूमि से कम से कम भी तीस सेंटीमीटर ऊपर तक बढ़ने देना है तने को। उसके बाद में जो पार्श्व शाखा है उनको ज़्यादा नहीं बढ़ने देना है, लंबवत तो आकार भी एक ठीक ठाक आकार में आपको भेजना है। आज बात करते हैं प्रूनिंग की। अब प्रूनिंग के अंदर क्या होता है, प्रूनिंग में आप दो शाखाओं के बीच में 20 से 25 सेंटीमीटर का दोस्तों क्या रखते हैं अंतर। जो रोगग्रस्त शाखाएं हैं उनको हटा देते हैं, अनुत्पादक शाखाएं हैं उन शाखाओं को क्या कर देते हैं, हटा देते हैं, जिससे आने वाला उत्पादन क्या हो, अच्छा हो, फ्लोरिंग अच्छी हो और फ्लोरिंग के साथ साथ में फ्रूटिंग भी अच्छी हो दोस्तों। नेक्स्ट बात करते हैं अपन पौध संरक्षण की। तो जहां तक पौध संरक्षण की अपन बात करते हैं दोस्तों, तो अपन ने नींबू पढ़ा था, नींबू वाली जिस प्रीवियस क्लास के अंदर जो नींबू पढ़ा है, नींबू वर्गीय फलों में जो भी कीट लग रहे थे, जो भी बीमारियां लग रही थी, जो भी दैहिक विकार लग रहे थे, वो सारे उस क्लास में अपन ने मेंशन किए हैं। और उस क्लास में जब मेंशन किए हैं अपन ने, जैसे सिट्रस ग्रीनिंग के बारे में पढ़ा था, सिट्रस कैंकर के बारे में पढ़ा था, गैमोसिस के बारे में पढ़ा था, वही रोग नींबू, संतरा, मौसम्बी सभी के अंदर लगते हैं दोस्तों। तो आगे बात करते हैं पौध संरक्षण में। तो पौध संरक्षण का ये होगा, इसमें एक अलग से प्रॉब्लम पाई जाती है जिसको कहते हैं फ्रूट ड्रॉप, फलों का गिरना। फल पकने से पहले ही गिर जाते हैं। ये ज्यादातर क्यों होता है, या तो बोरोन पोषक तत्व की कमी के कारण होता है दोस्तों। इसके लिए आपको क्या करना है, टू फोर डी का एक तो स्प्रे करना है, मतलब बीस पीपीएम से कम टू फोर डी का स्प्रे करना है। साथ साथ में जो नेफ्थलिक एसिटिक एसिड होता है उसका बीस से पचास पीपीएम, बीस से तीस पीपीएम का क्या करना है दोस्तों, स्प्रे करना है। बीस से तीस पीपीएम का नेफ्थलिक एसिटिक एसिड का आपको स्प्रे करना है, जिससे फल जब पूर्ण परिपक्व हो जाए उसके बाद में अपन आसानी से तोड़ सकें, क्योंकि आ, मतलब फल मेच्योर होने से पहले ही क्या नीचे ड्रॉप होने लग जाते हैं दोस्तों। तो इससे उपचार के लिए आपको टू फोर डी और नेफ्थलिक एसिटिक एसिड का छिड़काव करना है। आगे अपन बात करते हैं तुड़ाई और उपज की। जब फल अच्छा पकाव ले लेते हैं, मैच्योरेशन स्टेज के ऊपर पहुंच जाते हैं, तब क्या करें आप, या जब फूल आते हैं तो उसके आठ से नौ महीने बाद में फल पूर्ण रूप से क्या हो जाते हैं, बनना स्टार्ट हो जाते हैं। तो आपको क्या करना है, सबसे पहले जो परिपक्व फल है उनकी तुड़ाई सफलतापूर्वक कर लेनी है, मतलब पेड़ का नुकसान नहीं करना है। साथ साथ में अपन को क्या करना है, सारा लगा देना। कई बार वजन ज़्यादा हो जाता है फलों का तो पेड़ की टहनियाँ टूटने लगती हैं, तो उसके लिए बांस की खपच्चियाँ नीचे की तरफ अपन लगा देते हैं एक सारे के तौर पे दोस्तों। और उसके बाद में अगर अपन उपज देखते हैं तो 600 से 800 फल प्रति पौधा प्राप्त होते हैं। प्रति पौधा कितने फल प्राप्त होते हैं, 600 से 800। और बात करते हैं अपन केजी में, तो 70 से 80 केजी फल प्रति पौधा दोस्तों प्राप्त होते हैं। इन फलों को आप 5 से 6 डिग्री सेंटीग्रेड तापमान पर भंडारित कर सकते हैं 3 से 6 सप्ताह तक। तो इस प्रकार से आपने संतरा पढ़ा, काफ़ी उम्मीद है कि अच्छा समझ में आप लोगों को आया होगा। आगे अपन वन बाय वन करके जितने भी फ्रूट्स बचे हुए हैं उनकी स्टडी करने वाले हैं दोस्तों।